हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आने वाला है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है फॉरेक्स करेंसी पेयर्स के ऊपर और साथ ही कमोडिटीज़ के ऊपर भी। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 22 August 2023 को यानी कि ट्यूसडे को कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहला जो डाटा आ रहा है वो आ रहा है 10:30 AM पर। तो 10:30 AM पर ये डाटा आ रहा है और जो डाटा है वो है USD JPY के ऊपर उसने इम्पैक्ट डालना है, क्योंकि बैंक ऑफ जापान का डाटा है और बैंक ऑफ जापान का कोर CPI का डाटा है। जो CPI होता है यानी कि इन्फ्लेशन का डाटा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वो माना जाता है। तो यहाँ पर आप साढ़े दस बजे USD JPY के ऊपर नज़र रखिए, क्योंकि यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट डाटा है जो कि आने वाला है। और जो पिछली बार ये डाटा था वो 3 था और इस बार ये 2.7 रहने की उम्मीद है। जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा आ रहा है वो आ रहा है 1:30 PM पर और इसका इम्पैक्ट जो पड़ेगा वो पड़ेगा E U, EURUSD के ऊपर। और जो डाटा आ रहा है वो है करंट अकाउंट का। जो भी करंट अकाउंट इस टाइम वहाँ पर हैं उनका ये डाटा है। 9.1 ये पिछली बार था, माइनस सिक्स पॉइंट नाइन होने की उम्मीद है। और अगर ये घटता है तो इससे EURUSD नीचे की ओर को जा सकता है। अगर ये 9.1 से ज़्यादा आता है तो EURUSD ऊपर की ओर को भी जा सकता है। और दोस्तों अगला डाटा जानने से पहले अगर आपने अभी भी अपना forex trading अकाउंट Exness पर ओपन नहीं करा है तो जल्दी से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहां पर सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा Exness का, उस पर क्लिक कीजिए और अपना Exness का अकाउंट जल्दी से ओपन कर लीजिए। आपकी हेल्प के लिए मैंने यहाँ पर आई बटन है उसमें वीडियोस बनाई हुई हैं कि कैसे आप step by step account open कर सकते हैं, कैसे आप मनी ऐड कर सकते हैं, कैसे आप विड्रॉ कर सकते हैं, पिप्स क्या होते हैं, स्प्रेड साइज क्या होते हैं, वो सारी सारी वीडियोस आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। और दोस्तों आई बटन में आपको जो है यहाँ पर लिंक भी मिलेगा स्ट्रेटेजी का, जो कि forex trading के लिए बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटेजी है और पर्सनली मैं उसका यूज़ करता हूँ। तो आप उस स्ट्रेटेजी का यूज़ कर सकते हैं और बहुत बढ़िया प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो उस स्ट्रेटेजी को भी आप यहाँ पर आई बटन का जो लिंक है वहाँ पर आपको वो मिल जाएगी। आप उसका forex trading में भी यूज़ कर सकते हैं और उसका आप स्टॉक्स में भी यूज़ कर सकते हैं, वो हर कहीं यूज़ हो सकती है। और मैं आपको बताऊं कि फॉरेक्स में बहुत बढ़िया उसका जो है वो सिग्नल हमें देती है, तो उसका भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। और वहाँ पे हम आपको लेटेस्ट अपडेट्स, जानकारियाँ और डाटा प्रोवाइड करवाते हैं और वहाँ से आप देख सकते हैं कि क्या डाटा आया है इन पर्टिकुलर करेंसी पेयर्स का। और साथ ही जिस टाइम ये डाटा आता है उस टाइम अच्छे मूव हमें देखने को मिलते हैं और हमारे जो प्रॉफिट है उसके चांसेस भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि डाटा जिस तरफ को आता है उस तरफ को मूव हमें यूजुअली देखने को मिलता है। तो इसलिए आप जल्दी से अपना एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए forex trading में। और दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा आ रहा है वो क्या आ रहा है। तो जो नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है वो 7:30 पीएम पर आ रहा है और 7:30 पीएम पर जो डाटा है वो है एग्जिस्टिंग होम सेल्स का, और ये existing home sales United States का डाटा है। और यहाँ पर ये 4.16 मिलियन ये पिछली बार था, इस बार ये 4.15 मिलियन होने की उम्मीद है, घटने की उम्मीद है। अगर ये और कम आता है तो इसका इम्पैक्ट जो पड़ेगा वो पड़ेगा DXY के ऊपर, DXY नीचे की ओर को गिर सकता है। और अगर आप DXY में ट्रेड करते हैं तो इससे बढ़िया आप ट्रेड EURUSD में कर सकते हैं, क्योंकि EURUSD में जो यहाँ पर स्प्रेड है वो काफ़ी कम है एज़ कंपेयर टू DXY। और यहाँ पर अगर आप ट्रेड करते हैं EURUSD में तो आपको प्रॉफिट के चांसेस भी ज़्यादा है। अगर आपको नहीं पता कि स्प्रेड क्या होते हैं तो उसकी वीडियो भी आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी। और दोस्तों यहाँ पर DXY के जस्ट अपोजिट मूव करता है EURUSD। अगर DXY नीचे को जाएगा तो EURUSD ऊपर की ओर को जाएगा और DXY अगर ऊपर की ओर को जाएगा तो EURUSD नीचे की ओर को जाएगा। और ऐसा ही GBP USD के साथ भी होता है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर स्प्रेड भी ज़्यादा है। DXY के कंपैरिजन में तो कम है, लेकिन EURUSD का सबसे कम यहाँ पर स्प्रेड होता है। तो आप यहाँ पर EURUSD में भी ट्रेड कर सकते हैं। तो ये जो डाटा है वो आना है और हम आपको अपडेशन जो है टेलीग्राम चैनल पर दे देंगे और आप इनमें ट्रेड ले सकते हैं। इस टाइम पर आप इन करेंसी पेयर्स के ऊपर ज़रूर नज़र रखिए। तो दोस्तों ये थी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि आप नेक्स्ट डे कौन सा डाटा यहाँ पर आएगा और आप जो है किन किन करेंसी पेयर्स के ऊपर नज़र रख सकते हैं किस टाइम पर। I hope आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को आपने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस पसंद आती हैं तो वीडियो को शेयर भी कीजिए, ताकि जितना आप शेयर करते हैं उतना ये नॉलेज भी स्प्रेड होता है और साथ ही हमें जब हमारी वीडियोस पे अच्छे रिस्पांस आते हैं तो हमें भी एक मोटिवेशन उसका मिलता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और till then have a nice day, good bye.